हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे। आज हम बात करने वाले हैं फेमस आईआईटी 2023 के बारे में। जितने भी famous Indian Institute of Technology हैं, चर्चित भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान 2023 के बारे में हम बात करने वाले हैं। कौन से आईआईटी ने कौन सी नई एप्लीकेशन लॉन्च करी है या कौन सी एप्लीकेशन किस काम आती है, हर एक के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। ठीक है, बने रहना लास्ट तक। इससे भी क्वेश्चंस बनते हैं, आप सोचोगे नहीं इससे तो क्वेश्चन नहीं बनेंगे, ज़रूर बनते हैं, इससे भी एक या दो क्वेश्चन तो ज़रूर बनते हैं। ये भी अपने में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो ठीक है, ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So the first question is Bhar operating system, जिसको भार ओएस बोल रखा है, India indigenous mobile operating system has been developed by which of the following IIT in January 2023? Bhar OS Bharat का स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम निम्नलिखित में से किस आईआईटी द्वारा विकसित किया गया है? तो ये आईआईटी मद्रास के द्वारा विकसित किया गया है। अब ये है क्या? भार ओएस एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि आईआईटी मद्रास के द्वारा डिज़ाइन किया गया है। ये मेनली क्या है, इंडियन गवर्नमेंट फंडेड प्रोजेक्ट है to develop a free and open source operating system for use in government and public system. ठीक है, मेनली इंडिया गवर्नमेंट सर्विस के लिए बनाया गया है। ठीक है, गवर्नमेंट फंडेड प्रोजेक्ट के लिए बनाया गया है ये। ठीक, तो इसमें यही चीज़ है और यही क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किसने डिज़ाइन करा, कौन सी आईआईटी ने, आईआईटी मद्रास ने। नेक्स्ट है, which IIT has collaborated with the DRDO to develop advance defence technology. ठीक है, उन्नत रक्षा प्रौद्योगिकी विकसित करने के लिए किस आईआईटी ने डीआरडीओ के साथ सहयोग किया है, कोलैबोरेट किया है? डीआरडीओ अगर हम देखें, defence research and development organisation, तो किस आईआईटी ने डीआरडीओ के साथ कोलैबोरेट कर रखा है ताकि वो डिफेंस टेक्नोलॉजी को डेवलप कर सके एडवांस लेवल पे। ठीक है, तो आईआईटी मद्रास के साथ, तो डीआरडीओ ने आईआईटी मद्रास के साथ कोलैबोरेट कर रखा है to develop advance defence technologies. ठीक है, देखते हैं हम। तो जो आईआईटी मद्रास है is operating a research centre. पूछ सकते हैं कि जो आईआईटी मद्रास है वो कौन सा रिसर्च सेंटर ऑपरेट कर रहा है, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है DRDO industry academia Ramanujan centre of excellence. ठीक है, DIARCOE, ये पूरा नाम है जो कि आईआईटी मद्रास ऑपरेट कर रहा है। ठीक है, एक रिसर्च सेंटर ऑपरेट कर रहा है, किसके लिए ऑपरेट कर रहा है? To defence technology jointly with the DRDO to develop advance technology for the national defence and security need of the nation. Nation के लिए, जितने भी हमारा पूरा इंडिया के लिए, हमारे नेशनल लेवल पे national defence and security need जो भी होगी, एडवांस लेवल की टेक्नोलॉजी को डेवलप करने के लिए ये टेक्नोलॉजी बनाई गई है, ये रिसर्च सेंटर बनाया गया है आईआईटी मद्रास के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट है the researcher from which of the following institute has developed an ocean wave energy converter name Sindhuja one that can generate electricity from sea waves. निम्नलिखित में से किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने सिंधुजा वन नामक एक ओशन वेव एनर्जी कन्वर्टर विकसित किया जो समुद्री तरंगों से बिजली पैदा कर सकता है? ठीक है, इसीलिए इसका नाम भी क्या है, ओशियन वेव एनर्जी कन्वर्टर, कि जो कि समुद्री तरंगों से बिजली पैदा कर सकता है। ठीक है, उसका नाम क्या है, सिंधुजा वन। ठीक है, कौन से आईआईटी ने ये डेवलप किया है, ये क्वेश्चन पूछ रखा है। जैसे कि मैंने आपको बताया आईआईटी पे है पूरा टॉपिक, तो क्वेश्चन भी ऐसे ही पूछे जाएंगे, लेकिन उसके साथ साथ आपको बताया भी जाएगा कि उस टेक्नोलॉजी का क्या काम है, सब कुछ। ठीक है, तो ये भी आईआईटी मद्रास ने डेवलप किया है। ठीक, थोड़ा इसके बारे में हम देखते हैं। टेक्नोलॉजी का नाम है सिंधुजा वन, जिसका काम है ओशन वेव एनर्जी कन्वर्टर। ठीक है, आईआईटी मद्रास के द्वारा डेवलप किया गया है। इंस्टॉल कहाँ हुआ है, ट्यूटीकोरिन तमिलनाडु में। ठीक है, उत्पाद का नाम सिंधुजा वन रखा गया, जिसका अर्थ है समुद्र से उत्पन्न। ठीक है, इसीलिए क्या बोल रहे हैं, जो समुद्री लहरों को है उनको कन्वर्ट किया जाएगा। ठीक है, यह अगले तीन वर्षों में समुद्र की लहरों से एक मेगावाट बिजली पैदा करने का लक्ष्य रखता है। पूछ सकते हैं कितना मेगावाट बिजली पैदा करने का इसने लक्ष्य रखा है। ठीक है, सिंधुजा ने। ठीक, नेक्स्ट है which of the following Indian Institute of Technology has launch the Swasth Garbh app for pregnant women in December 2022। निम्नलिखित में से किस भारतीय प्रौद्योगिक संस्थान ने दिसंबर 2022 में गर्भवती महिलाओं के लिए स्वस्थ गर्भ ऐप लॉन्च किया है फॉर प्रेग्नेंट लेडीज़? ठीक है, स्वस्थ गर्भ ऐप नाम है इसका। ठीक है, इंग्लिश में भी देख सकते हैं आप, फॉर प्रेग्नेंट लेडीज़। तो किस आईआईटी ने ये डेवलप किया गया है? आईआईटी रुड़की ने। ठीक, तो स्वस्थ गर्भ ऐप है जो कि IIT Roorkee and AIIMS New Delhi ने एक साथ मिलकर इसको डेवलप किया है। ठीक है, और इंस्टॉल कहाँ हुआ है? हैदराबाद के बेगमपेट में। ठीक है, स्वस्थ गर्भ ऐप ग्रामीण क्षेत्रों में उन महिलाओं के लिए एक महत्वपूर्ण उपकरण होगा जिनकी डॉक्टरों तक आसान पहुंचान नहीं है। आपने देखा होगा जो बहुत गांव, इंटीरियर गांव में रहते हैं लोग, अगर जो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं या जो कोई बीमार लोग हैं, ठीक है, फ़िलहाल मैं दोनों के बारे में बात कर रही हूँ, उनको पूरा अर्बन एरिया तक लाने में, सिटी में लाने तक बहुत दिक्कत होती है। ठीक है, बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो यहाँ फ़िलहाल बात चल रही है प्रेग्नेंट लेडीज़ की। तो जिन लेडीज़ का डॉक्टर से डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं होता है, जो सिटीज़ में रह रहे हैं वो तो रोज़ कम्युनिकेट कर लेते हैं अपने डॉक्टर से, लेकिन जो गांव में रहते हैं वो भी बहुत ऐसे गांव में जहाँ बिल्कुल नहीं है, सुविधाएं नहीं हैं व्हीकल्स की, ठीक है, तो उनके लिए ये बहुत अच्छी ऐप बना रखी है स्वस्थ गर्भ ऐप।
नाम है researchers from which institute has developed an artificial heart which will prove to be helpful for people suffering from cardiac problem. किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने एक कृत्रिम हृदय विकसित किया है, आर्टिफिशियल हार्ट जिसको बोलते हैं, जो हृदय संबंधी समस्याओं से पीड़ित होने वाले लोगों के लिए मददगार साबित होगा। आईआईटी कानपुर ने ये आर्टिफिशियल हार्ट को डेवलप किया है। ठीक, नेक्स्ट है the global centre of excellence in affordable and clean energy was launch at which of the following IIT in January 2023 to enhance the research in affordable and clean energy. सस्ती और स्वच्छ ऊर्जा में उत्कृष्टता वैश्विक केंद्र जनवरी 2023 में सस्ती और स्वच्छ ऊर्जा में अनुसंधान को बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से किस आईआईटी में लॉन्च किया गया था ये? ठीक है, तो ये आईआईटी धारवाड़, ठीक है, धारवाड़ कहाँ है? ये अपना कर्नाटक में है। ठीक है, कर्नाटक में है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Yuva Utsav India at the rate two four two zero four seven was launch at which of the following institute. Yuva Utsav Bharat at the rate two zero four seven को निम्नलिखित में से किस संस्थान में लॉन्च किया गया था? तो आईआईटी रोपड़ में लॉन्च किया गया था। ठीक, तो ये लॉन्च किया गया है अनुराग सिंह ठाकुर के द्वारा। पूछ सकते हैं कि किसने लॉन्च किया इसको, जो कि केंद्रीय युवा मामले और खेल और सूचना प्रसारण मंत्री हैं। ठीक है, और कहाँ हुआ? आईआईटी रोपड़ जो कि पंजाब में है। ठीक है, नेक्स्ट है India first agri chatbot Amakrush AI launched in Odisha in March 2023 for agriculture sector was created by which IIT? कृषि क्षेत्र के लिए मार्च 2023 में उड़ीसा में लॉन्च किया भारत का पहला एग्री बोट चैटबॉट अमाक्रुशाई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस किस आईआईटी द्वारा बनाया गया है? तो ये बनाया गया है आईआईटी मद्रास के द्वारा। ठीक है, तो अमाक्रुश एआई जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, ये मेनली एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए बनाया गया है। थोड़ा इसके बारे में हम देखते हैं। ठीक है, अमाक्रुश आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंडिया का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है ये, ठीक, जो कि उड़ीसा में, उड़ीसा की सरकार ने बनाया गया है और उड़ीसा के जो गवर्नर हैं गणेशी लाल, उनके द्वारा लॉन्च किया गया है, क्रिएट किया गया है आईआईटी मद्रास के द्वारा। और ये मेनली किसके लिए है? यह किसानों को सर्वोत्तम कृषि पदोन्नति के साथ मदद करेगा, उन्हें सरकारी योजनाओं के बारे में भी सूचित करेगा। ठीक, नेक्स्ट है which IIT has won the national intellectual property award for 2021 and 22 in October 2022। अक्टूबर 2022 में किस आईआईटी ने 2021 और 22 के लिए राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार जीता है? तो आईआईटी मद्रास ने। ठीक है, आईआईटी मद्रास ने नेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी अवार्ड जीता है।
नेक्स्ट है researcher at which of the following institute has developed and successfully test an AI tool called Sybil that effectively predict lung cancer risk. निम्नलिखित में से किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने सिबिल नामक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उपकरण का विकास और सफलतापूर्वक प्रशिक्षण किया जो प्रभावी रूप से फेफड़ों के कैंसर के जोखिम का पूर्वानुमान लगा सकता है कि पहले से पता चल जाए कि फेफड़े के कैंसर में बहुत ज़्यादा जोखिम हो रहा है, ठीक है, जिसका नाम है सिबिल। तो कौन से इंस्टीट्यूट या कौन से रिसर्चर्स ने ये लॉन्च किया है, ये क्वेश्चन पूछ रखा है। तो मैथसोर्ट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो कि कैम्ब्रिज में है, यूनाइटेड स्टेट में है ये, तो यहाँ के सारे रिसर्चर्स ने इसको लॉन्च किया है, ठीक। नेक्स्ट है who among the following has inaugurated a super computer facility Param Karam Rupa at IIT Guwahati on thirteen October 2022। निम्नलिखित में से किसने 13 अक्टूबर 2022 को आईआईटी गुवाहाटी में एक सुपर कंप्यूटर सुविधा परम कामरूप का उद्घाटन किया है? तो ये अपने प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने इसका उद्घाटन किया है, ठीक है। थोड़ा देखते हैं इसके बारे में। Param Kamrup has a total super computing capacity 838 teraflops. तो इसके बारे में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये तो पूछ लिया क्वेश्चन में कि किसने इनॉग्रेट किया परम करम रूपा को, लेकिन ये भी पूछ सकते हैं कि इसकी टोटल कैपेसिटी कितनी है। 838 टेराफ्लॉप्स है। इसे राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत स्थापित किया गया है, ठीक है। It is design by the C-DAC, Centre for Development of Advance Computing. राष्ट्रपति ने संस्थान में समीर नामक एक उच्च शक्ति वाले प्रयोगशाला का भी उद्घाटन किया। अगर हम समीर की देखेंगे फुल फॉर्म तो Society for Applied Microwave Electronic Engineering and Research नामक एक उच्च शक्ति वाले प्रयोगशाला का भी उद्घाटन किया है, ठीक है। तो राष्ट्रपति ने दोनों चीज़ का उद्घाटन किया। नेक्स्ट है which of the following has installed and commission Param Pravega, one of the most powerful super computer in the country. निम्नलिखित में से किसने देश के सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर में से एक परम प्रवेगा को स्थापित और चालू किया है? ठीक है, तो आईआईएससी बेंगलुरु ने किया है। Param Pravega has a total computing capacity of 3.3 petaflops. इसे राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत स्थापित किया गया है और ये डिज़ाइन किया गया है सीडेक के द्वारा। अगर हम नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन देखें, क्या वो है क्या? वो एक जॉइंट इनिशिएटिव है Ministry of Electronic and Information Technology और Department of Science and Technology, इन दोनों की मिलीभगत है एनएसएम, ठीक। नेक्स्ट है अपना Param Anant, a state of art super computer was commission at dash on May 30, 2022। Param Anant एक अत्याधुनिक सुपर कंप्यूटर को 30 मई 2022 को डैश में कमीशन किया गया था। कहाँ कमीशन किया गया था? आईआईटी गांधीनगर में, ठीक। तो Param Ananta has a super computing 838 teraflops. आपको सबकी सुपर कंप्यूटिंग कैपेसिटी को याद करना पड़ेगा ही पड़ेगा, पूछा जा सकता है, ठीक है। इसे राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के चरण 2 के तहत स्थापित किया गया था। The system is design and commission by the C-DAC, Centre for Development of Advance Computing.
नेक्स्ट है the national super computing mission has developed a super computer Param Shakti in which of the following institute. Again वैसे ही क्वेश्चन पूछ रहे हैं, सारे अभी कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन आ रखे हैं, जितने भी सुपर कंप्यूटिंग आ रखे हैं, जितने भी सुपर कंप्यूटर आ रखे हैं, सबसे रिलेटेड क्वेश्चन है। अब है परम शक्ति के बारे में कि परम शक्ति किस संस्थान में लॉन्च किया गया था, ठीक है। तो ये किया गया था अपना आईआईटी खड़गपुर में, ठीक है। अगेन इसकी सुपर कंप्यूटिंग कैपेसिटी कितनी है परम शक्ति की, 1.66 पेटाफ्लॉप्स, और ये भी डिज़ाइन एंड कमीशन किया गया है सीडेक के under, under phase one of national super computing mission. Paschim Bengal के पूर्व राज्यपाल श्री जन जगदीप धनखड़ ने सुपर कंप्यूटर का उद्घाटन किया। पूछ सकते हैं इसका उद्घाटन किसने किया करके, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है उद्घाटन के बारे में भी। नेक्स्ट अगेन वही है, सीडेक है design and install a super computer name Param Ganga at which of the following institute. ठीक है, ये थोड़ा आपको इजी पड़ सकता है गंगा नाम से कि गंगा कहाँ बहती है, उत्तराखंड में बहती है, ठीक है। और उत्तराखंड में कौन सा आईआईटी है, रुड़की ही है, है ना। ये थोड़ा इजी हो जाएगा आपको कि सीडेक ने निम्नलिखित में से किस संस्थान में परम गंगा नामक एक सुपर कंप्यूटिंग डिज़ाइन स्थापित किया है। तो कहाँ गंगा कहाँ बहती है, उत्तराखंड में। उत्तराखंड में कौन सा आईआईटी है, आईआईटी रुड़की है, ठीक है। तो रुड़की में ही इसका उद्घाटन किया गया है। तो परम गंगा की अगर हम सुपर कंप्यूटिंग कैपेसिटी देखें 1.66 पेटाफ्लॉप है। ये भी सीडेक के अंडर डिज़ाइन किया गया है, ठीक है। इसका नाम परम गंगा है और ये आईआईटी रुड़की ने इसको डिज़ाइन किया गया है, ठीक है, under the phase second national super computing mission के तहत। नेक्स्ट है Param Purol, a state of art super computer was inaugurated at dash in May 2022। Param Purol एक अत्याधुनिक सुपर कंप्यूटर का उद्घाटन मई 2022 में डैश में किया गया था। कहाँ किया गया था? एनआईटी तिरुचिरापल्ली में। तो इसकी सुपर कंप्यूटिंग कैपेसिटी परम पुरोल की 838 टेराफ्लॉप्स है। It is based on direct contact liquid cooling technology और ये भी डिज़ाइन एंड कमीशन किया गया centre for development of advance computing के तहत, ठीक है। अगर हम परम आ, बाकी देखें, हम अगर हम सुपर कंप्यूटर देखें जो कि एनएसएम के तहत बने गए हैं तो उसकी पूरी लिस्ट दे रखी मैंने, जैसे कि परम शिवाय है जो कि फर्स्ट सुपर कंप्यूटर है, ठीक है, आईआईटी बीएचयू में इंस्टॉल किया गया था, 838 टेरा फ्लॉप कैपेसिटी है परम शिवाय की। फिर है परम सांगनक, फिर परम ब्रह्मा, फिर परम ईशान। परम सांगनक आईआईटी कानपुर में जिसकी कैपेसिटी है 1.3 पेटाफ्लॉप। परम ब्रह्मा है आईआईएसईआर पुणे में हुआ था इंस्टॉल और 850 टेराफ्लॉप्स इसकी कैपेसिटी है। परम ईशान है जो कि आईआईटी गुवाहाटी में सेटअप किया गया, इसकी 250 टेराफ्लॉप्स है। आप इसको कहीं पर नोट डाउन कर सकते हो या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है which of the following IIT has developed India first three D printed human cornea in August 2022। निम्नलिखित में से किस आईआईटी ने अगस्त 2022 में भारत का पहला थ्री डी मुद्रित मानव कार्निया सफलतापूर्वक विकसित किया? कार्निया कहाँ होता है? हमारी आईज में, आंखों में होता है ना। तो इसका थ्री डी मुद्रित three D printed human cornea विकसित किया था कौन सी आईआईटी ने? आईआईटी हैदराबाद ने। नेक्स्ट है which IIT has partner with the Karnataka based Inspire Institute of Sports to develop a boxing analytic platform Smart Boxer in August 2022। अगस्त 2022 में boxing analytic platform Smart Boxer विकसित करने के लिए किस आईआईटी ने कर्नाटक स्थित इंस्पायर इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स के साथ भागीदारी करी? मतलब आईआईटी ने कोलैबोरेट कर रखा है कर्नाटक में इंस्पायर इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स के साथ to develop a smart boxer. तो किस आईआईटी ने कर रखा है ये क्वेश्चन पूछ रखा है आईआईटी मद्रास ने। ठीक, 2024 ओलंपिक में भारत के मुक्केबाजी <coughs> सॉरी मुक्केबाजी पदक को बढ़ावा देने के लिए उन्नत मुक्केबाजी विश्लेषण सॉफ्टवेयर बनाया जा रहा है। ठीक है, अब देखिए इसके लिए भी सॉफ्टवेयर बनाया जा रहा है 2024 में। ठीक है, यह प्रतिक्रिया और प्रदर्शन मूल्यांकन देने के लिए इंटरनेट ऑफ थिंग्स क्षमताओं वाले पहनने योग्य सेंसर और कैमरों का उपयोग करेगा। हर चीज़ टेक्नोलॉजी से जुड़ रही है। नेक्स्ट है which IIT has launch India first indigenously developed polycentric prosthetic knee Kadam to improve the quality of life above knee amputee. किस आईआईटी ने घुटने से ऊपर के विकलांगों के जीवन की गुणवत्ता में सुधार के लिए भारत का पहला स्वदेशी रूप से विकसित पॉलीसेंट्रिक प्रोस्थेटिक घुटने कदम, कदम से नाम लग रहा है कुछ पैरों से रिलेटेड होगा, हम कदम किससे बढ़ाते हैं? पैरों से बढ़ाते हैं, तो कदम लॉन्च किया है ताकि जिन जो डिसेबल लोग हैं उनके लिए बहुत हेल्पफुल हो सके ये चीज़। ठीक है, पॉलीसेंट्रिक प्रोस्थेटिक नी बना दी है, आर्टिफिशियल नी कह सकते हैं, देखिए आप यहाँ पर है ये। ठीक है, तो ये किस आईआईटी ने लॉन्च कर रखा है? आईआईटी मद्रास ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है which IIT has develop a robot Homosep that can clean septic tank without human intervention across Tamil Nadu. किस आईआईटी ने एक रोबोट होमोसेप विकसित किया है जो पूरे तमिलनाडु में मानव सहायता के बिना सेप्टिक टैंक को साफ कर सकता है? आईआईटी मद्रास ने। अभी ये धीरे धीरे पहल चल रही है, अभी सिर्फ पूरे तमिलनाडु में चल रही है। देखिए क्या होता है, जितने भी सेप्टिक टैंक्स होते हैं, ठीक है, इनमें या फिर गटर कह लो कुछ भी, ठीक है, तो इनमें पूरे ह्यूमंस को डाला जाता है। पहले तो जो वर्कर्स होते हैं ये, ठीक है, सफाई कर्मचारी होते हैं, इनको डाला जाता है, वो लोग साफ़ करते हैं, वो खुद से साफ़ करते हैं अपने हाथों से। बहुत ज़्यादा अनहाइजीनिक भी है, उन लोग के लिए भी बहुत दिक्कतें हैं इन सब में, लेकिन करना पड़ता है क्योंकि अभी तक ऐसी कोई टेक्नोलॉजी नहीं आई है। लेकिन अब धीरे धीरे कर रहे हैं इस पे काम। देखिए अब होमोसेप नाम का एक विकसित कर दिया है, अभी तो फिलहाल तमिलनाडु में हुआ है कि मानव के बिना ही सेप्टिक टैंक्स को साफ कर सकता है, वरना मानव को ही डाला जाता था, ह्यूमन को ही उसके अंदर डाला जाता था। ठीक है, जितने भी सेप्टिक टैंक्स होते थे।
तो फिलहाल अभी तमिलनाडु में चल रहा है ये सेप्टिक टैंक को साफ़ करने का, जो भी रोबोट है वो साफ़ करेगा, ठीक है। अगर ये पूरे इंडिया में चल गया तो बहुत ही बढ़िया बात हो जाएगी, है नहीं। उन लोग को भी काफ़ी मदद हो जाएगी जो ये काम करते हैं, ठीक है। जो जितने भी सफाई कर्मचारी हैं वो ये काम करते हैं, उनके लिए बड़ी दिक्कत हो जाती है, ठीक है। उनके लंग्स में प्रॉब्लम होती है, उनको बहुत दिक्कतें होती हैं। तो मैंने ऐसी स्टोरीज़ भी सुनी थी एक बार कि जब बोलते थे हम घर आते तो हमें बहुत दिक्कतें होती हैं कि साफ़ सफाई में और हमारे लंग्स में प्रॉब्लम हो जाती है, इतना सारा गंदगी होती है उसके अंदर आप सफाई कर रहे हो, तो सैल्यूट है उन लोगों को पहले तो बहुत ज़्यादा। लेकिन अगर ऐसी कोई टेक्नोलॉजी आ रही है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो फ़िलहाल यहाँ तक का था पूरा आज का सेशन। आप उम्मीद करती हूँ आपको काफ़ी हेल्पफुल लगा होगा, काफ़ी पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।